Hello dear students, welcome back to our channel all about NCERT. I hope that you all are fine and doing well in your studies as well. So dear student, आज जो है हम लोग आपके क्लास 9th के हिंदी के चैप्टर चैप्टर तो नहीं लेकिन काव्यखंड से जो है हम लोग आपका पढ़ने वाले हैं कबीर की साखियाँ एवं शब्द, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। साखियाँ पढ़ेंगे, कबीर जी की साखियाँ बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं जो आप जानते ही हैं, और काफ़ी चीज़ें आपको इनकी साखियों से सीखने को भी मिलती है। तो मैं चाहूँगी कि जो मैं वीडियो में आपको बता रही हूँ आप उसी में ध्यान दें, क्योंकि डियर स्टूडेंट आजकल नवरात्रि का टाइम चल रहा है तो मे बी आपको बैकग्राउंड नॉइज़ आए, पर आपको उसमें ध्यान नहीं दे रहे हैं क्योंकि घर में भजन वजन करते रहते हैं तो इसकी वजह से आपको बैकग्राउंड नॉइज़ आ सकती है, लेकिन आपको उसमें ध्यान नहीं देना है, आपको जो मैं पढ़ा रही हूँ उसमें ध्यान देना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कबीर की साखियाँ एवं शब्द जो हमारा चैप्टर है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो वैसे तो कबीर की साखियाँ सब बच्चों को याद होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ही अच्छी होती हैं, और अगर आपको सारी साखियाँ याद हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। मान सरोवर सुभर जल हंसा केली करहाई, मुक्ता फल मुक्ता फले मुक्ता फल मुक्ता चुगे, अब उड़ी अनंत न जाई। इसका मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट, कबीर जो साखियाँ लिखते थे वो हमेशा डियर स्टूडेंट दो टाइप में लिखते थे। कौन कौन से टाइप में? एक तो उसके ऊपर ही ऊपर का अर्थ और एक उसकी डीप मीनिंग जो वो कहना चाहते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले ऊपर ऊपर का मीनिंग मैं आपको बता रही हूँ, जिसको आप लोग इंग्लिश में लिटरल मीनिंग भी कहते होंगे, ठीक है। तो इसका मतलब कबीर कबीर दास जी कहना सबसे पहले कि मान सरोवर यानी कि एक सरोवर है, अच्छा जल उसमें भरा है, उसमें जो है हाथी खेल रहे हैं और वहाँ पे मोती चुग रहे हैं और वहाँ से कहीं भी नहीं जाना चाहते हैं, ये कह रहे हैं, ठीक है। अब देखो डियर स्टूडेंट, इसकी जो अंदर की मीनिंग है, जो कबीर दास जी हम सबसे कहना चाहते हैं, वो चीज़ बस इतनी सी है कि जब आप, अगर आप जिस तरह जो आप हाथी होते हैं वो अच्छे जल से भरा हुआ सरोवर में मोती चुगते हैं और वहाँ से कहीं नहीं जाते हैं, उसी तरह मनुष्य भी इस माया माया जाल संसार में बंधा हुआ है और यहाँ से कहीं नहीं जाना चाहता और इसी को सच्चाई मानने लगता है। तो ये आपके कबीर दास जी कहना चाहते हैं पहली साखी से, ठीक है। अब दूसरी साखी आते हैं, प्रेमी ढूंढत मैं फिरे, प्रेमी मिले ना कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले, सब विष अमृत होई। इसका मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको ऊपर की ऊपर की मीनिंग सुना बताती हूँ। कबीर दास जी कह रहे हैं कि प्रेमी मैं ढूंढ रहा था लेकिन प्रेमी मेरे को कोई नहीं मिला, प्रेमी जब मिला तब सारा विष जो है अमृत में अमृत में बदल गया, ये कह रहे हैं कबीर दास जी ऊपर ही ऊपर में। अब मैं बताती हूँ अंदर की मीनिंग। अंदर की मीनिंग डियर स्टूडेंट ये है कबीर दास जी कहते हैं कि जब हमारे अंदर घमंड होता है तब हमें कोई भी ईश्वर नहीं मिलता है। यहाँ पे प्रेमी का शब्द जो है ईश्वर के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। तब हमें ईश्वर, कोई ईश्वर नहीं मिलता है। जब हम सच्ची भक्ति से ईश्वर को खोजने की कोशिश करते हैं तब हमें ईश्वर मिलता है और हमारा सारी, हमारी सारी बुराइयाँ अमृत में बदल जाती हैं। हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज डुलीसा डारी, स्वान रूप संसार है भूखन दे झक मारी। इसका मतलब क्या हुआ है डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं ऊपर ऊपर की मीनिंग बताती हूँ जो कबीरदास जी ने दो, मैंने बताया ना कबीरदास जी दो तरह से लिखते थे, एक तो था उनकी अंदर की मीनिंग और एक है बाहर की जो खाली ऊपर ही ऊपर की होती है। इसमें कबीरदास जी कह रहे हैं कि जिस तरह जो मतलब हस्ती चढ़ी है ज्ञान को, यानी कि जो हाथी है वो मतलब ये कह रहे हैं कि हाथी के ऊपर वो जो हम लोग बिछाते हैं कंबल, और हा, आपने देखा होगा हाथी हमेशा चलते रहता है, जब कुत्ता भी हाथी के पीछे पीछे पड़ता है तो क्या होता है, कुत्ता भी थोड़े समय में खुद मतलब बेचारा थक कर जो है भौंकना बंद कर देता है और हार मान लेता है कुत्ता, है ना। और हाथी जो है हमेशा चलते ही रहता है आगे, भले ही कुत्ता पीछे से कितना ही भौंके। तो अब अब मैं बताती हूँ अंदर की मीनिंग कबीरदास जी क्या कहना चाहते हैं। कबीरदास जी कहना चाहते हैं डियर स्टूडेंट कि जिस तरह हाथी चलता रहता है और कुत्ता भौंकता रहता है, जिस तरह हाथी चलता रहता है और कुत्ता भौंकता रहता है, उसी प्रकार जब भी हम किसी, जब भी हम ज्ञान को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं या फिर ज्ञान के मार्ग में चलने की कोशिश करते हैं तो ये संसार हमें कुत्तों की तरह रोकने की कोशिश करता है या फिर मार्ग से हटाने की कोशिश करता है। पर हमें हमेशा मार्ग में आगे ही चलना चाहिए, जिस तरह हाथी चलते रहता है। अब देखो डियर स्टूडेंट, चौथी साखी आती है, पखा पखी के कारणे सब जग सब जग रहा भुलान, जो निरपक हुई हरि भजे सोई संत सुजान। इसका मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट, इसमें जो है कबीरदास जी सबसे पहले ऊपर ऊपर इसमें ऊपर ऊपर की मीनिंग समझाती हूँ। पखा पखी यानी कि पक्ष विपक्ष के चक्कर में सारा संसार भूला जा रहा है। निरपक्ष हुई यानी कि निष्पक्ष होके जो हरि को बचता है वही सच्चा संत होता है। यानी कि यहाँ पे कबीरदास जी कहना चाहते हैं कि देखो डियर स्टूडेंट, पक्ष विपक्ष, आप, आप लोग राजनीति में ही देख लो, आजकल चुनाव आने वाले हैं ना, तो क्या हो रहा है, कांग्रेस कुछ और बोल रही है, बीजेपी कुछ और बोल रही है ना, तो दोनों के बीच में लड़ाइयाँ चल रही है, है ना। पक्ष विपक्ष के चक्कर में जो हो रहा है पूरा संसार सब कुछ भूला जा रहा है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, है ना, क्योंकि मारपीट भी हो जा रही है कहीं पे तो, है ना। तो ये कबीर दास जी बोलेंगे कि पक्ष विपक्ष के चक्कर में सारा संसार सब कुछ भूला जा रहा है, सब लड़ाई झगड़े में लगे हुए हैं। लेकिन जो इंसान, जो मनुष्य निष्पक्ष होके हरि को जपता है, हरि यानी कि प्रभु को जपता है, ईश्वर को जपता है, वही सच्चा संत कहलाता है। ठीक है डियर स्टूडेंट, अब देखो नेक्स्ट है, हिंदू मुआ राम कहे, मुसलमान कहे, मुसलमान मुसलमान खुदाई, हिंदू मुआ राम कहे, मुसलमान खुदाई, कहे रहीम सो जीविता, जो दोनों दहू के निकटी ना जाए। इसका मतलब डियर स्टूडेंट क्या होता है, कभी सबसे ऊपर ऊपर बताती हूँ मैं। हिंदू मुआ राम कहे यानी कि हिंदू राम राम कहता है, मुसलमान खुदा खुदा करता है, लेकिन कबीर जी कहते हैं वही जीवित रहता है जो दोनों के ही निकट ना जाता है। अब मैं आपको इसका मीनिंग बताती हूँ। तो देखो डियर स्टूडेंट, कबीर दास जी कहना चाहते हैं कि आपने देखा होगा हिंदू लोग क्या करते हैं, वो हर समय राम को जपते हैं, है ना। मुस्लिम लोग क्या करते हैं, हर समय क्या करते हैं, हर समय खुदा खुदा अल्लाह अल्लाह करते हैं, है ना। कबीर जी कहते हैं कि इस संसार में जीवित वही रहता है जो दोनों के ही निकट नहीं जाता है। दोनों के ही निकट यानी कि जो जो है एक एक सिर्फ एक शक्ति को मानता है जो इस संसार को चला रही है। दोनों की निकट ना जाने का मतलब ये है कि ज़्यादा ही घुस जाना अंदर, है ना। कोई कोई लोग ऐसे नहीं होते प्राण दे देंगे, वो दे देंगे, है ना। कबीर दास जी वही कहना चाह रहे हैं, जो दोनों के ही ज़्यादा निकट नहीं जाता है वही जीवित रहता है। कबीर दास जी ये नहीं कह रहे हैं कि आप लोग भजो मत, आप भजो, लेकिन सिर्फ एक शक्ति को भजो और इसके चक्कर में लड़ाई मत करो। अब देखो डियर स्टूडेंट नेक्स्ट आता है, काबा फिरी काशी भया, राम ही भया रहीम, मोटा चून मैदा भया, बैठी कबीरा जीम। इसका मतलब क्या हुआ डियर स्टूडेंट, इसका मतलब हुआ, सबसे पहले ऊपर का ऊपर का मीनिंग बताती हूँ। काबा यानी कि जो मुसलमान का तीर्थ स्थल होता है, काशी हिंदुओं का, वो काबा जो है काशी हो गया, राम राम ही रहीम है, मोटा चून मैदा होता है, बैठी कबीरा जीम। ठीक है, अब देखो डियर स्टूडेंट मैं आपको बताती हूँ इसके अंदर का मीनिंग क्या कहना चाहते हैं। कबीर दास जी कहना चाहते हैं जिस तरह गेहूं को पीसकर आटा बनता है और फिर आटे को बाहीन पीसकर मैदा बनाया जाता है और दोनों ही खाने के ही, दोनों खाने के ही काम आते हैं, उसी प्रकार काबा हो या काशी, राम हो या रहीम, राम हो या रहीम, सभी से आपको भगवान की ही प्राप्ति होती है, यानी कि ईश्वर की ही प्राप्ति होती है। तो इसके चक्कर में हमें जो है लड़ाई झगड़े नहीं करने चाहिए। ठीक है, अब देखो डियर स्टूडेंट लास्ट आपका यहाँ पे आता है, ऊंचे कुल में ऊंचे कुल का जन्मिया जो करनी ऊंच ना होए, ऊंचे कुल का जन्मिया जो करनी ऊंच ना होए, सुबरन कलश सुरा भरा, साधु निंदा होई। इसका मतलब क्या होता है डियर सोई, ठीक है? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है डियर स्टूडेंट कि क्या कहते हैं? कबीर दास जी कहते हैं कि ऊँचे कुल में जन्म लेने से ही कोई इंसान ऊँचा नहीं हो जाता, उसके कर्म उसे बड़ा बनाते हैं, ठीक है? जो इंसान ऊँचे कुल में जन्म लेता है, लेकिन उसके कर्म ऊँचे नहीं होते हैं, वो इंसान सोने के कलश में शराब के समान है, जिसकी निंदा हर कोई करता है। अब मैं बताती हूँ ऐसा क्यों कहा कबीरदास ने। सपोज़ मान लो मैंने आपको दो कलश दिए, एक है टूटा फूटा मिट्टी का, एक है सोने का। सोने के कलश में शराब भरी है और जो टूटा फूटा मिट्टी का है उसमें जो है मैंने अमृत भरा है। तो आप कौन सा लोगे? ऑब्वियसली बात है डियर आप लोग मिट्टी वाला खिलौना लोगे ना, जो चीज़ मिट्टी वाला लोगे ना मटका, क्योंकि उसमें मैंने अमृत भरा है है ना। जो अच्छी चीज़ होती है डियर स्टूडेंट वो हमेशा अच्छी ही रहती है और जो बेकार चीज़ होती है वो बेकार ही रहती है। तो ये बोलते हैं कि ऊँचे कुल में जन्म लेने वाला इंसान जिसके कर्म ऊँचे नहीं होते हैं वो सोने के कलश में शराब के समान होता है। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो इस तरह हमने आपको पढ़ा दी है साखियाँ। अब आ जाते हैं शब्द में। हम्म शब्द भी बड़े इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनना, बहुत मज़ा आएगा शब्द में आपको। ठीक है, माँ को कहाँ ढूंढे बंदे, माँ को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में, ना तो कोने क्रिया कर्म में, नहीं योग बैराग में, खोजी खोजी होए तो तुमरे तु, तुरते मिल हो पल भर की तलाश में। कहे रही कबीर सुनो भाई साधो, सब श्वास की श्वास में। अब देखो डियर स्टूडेंट, बड़ी अच्छी तरह कबीर दास जी ने इस शब्द में हमें क्या बताया है कि ईश्वर सबके अंदर ही होता है। कैसे बताया है पढ़ते हैं, ठीक है। ईश्वर कहते हैं कि तू मुझे कहाँ कहाँ ढूंढ रहा है, तू मुझे कहाँ कहाँ ढूंढ रहा है, मैं तो तेरे पास ही हूँ। ईश्वर मनुष्य से कहते हैं कि तू मुझे कहाँ कहाँ ढूंढ रहा है, मैं तो तेरे पास ही हूँ, पास ही हूँ। ना मैं कहीं ना मैं कहीं मंदिर में हूँ, ना ही मैं कोई मस्जिद में हूँ, और ना ही मैं किसी काबे या कैलाश में हूँ, ना ही मैं किसी क्रियाकर्म में हूँ, ना ही मैं किसी योग वैराग में हूँ। अगर मुझे अच्छी तरह खोजोगे तो मिल जाऊँगा, बस पल भर की ही तो तलाश करनी है, है ना। आपको एक बात बता दूँ डियर स्टूडेंट मैम, तो यहाँ पे जो है कबीर दास जी, अगर, अगर सभी कभी कभी ऐसा नहीं होता कि आपका चश्मा खो गया, चश्मा खो गया और चश्मा आपके जो है गले में ही लटका होता है ना, आप लोग उसको कहीं भी, कहीं कहीं देख रहे हो, पूरा घर आपने उठा के रख दिया, सारा सामान वामान कहीं फेंक दिया, लेकिन चश्मा कहाँ है? आपके यहीं पे टका है है ना? तो वही ईश्वर कह रहे हैं कि मुझे तू कहाँ ढूंढ रहा है? मैं तो तेरे पास ही हूँ। ना मैं मंदिर में हूँ, ना मैं मस्जिद में हूँ, ना मैं काबे में हूँ, ना मैं कैलाश में हूँ, ना मैं कोई क्रियाकर्म में हूँ, ना मैं कोई योग वैराग में हूँ। बस पल भर की ही तो तलाश है, खोजोगे तो मिल जाऊँगा। तो कबीर जी कहते हैं कि जो ईश्वर है, वो सबकी सांस में है। कबीर जी ने ऐसा क्यों कहा है? ईश्वर हमारी सांस क्यों चल रही है? क्योंकि ईश्वर हमारे अंदर ईश्वर, हमारे अंदर एक आत्मा है। हमारा, हमें कौन चला रहा है? आप खुद एक बार सोच के देखना कि इतने सारे लोग संसार में, लेकिन इस एक इस एक इंसान की उत्पत्ति किसने की? है ना? किसने की? कौन सी वो ऐसी सुपर शक्ति है, कौन सी ऐसी सुपर पावर है जिसने ये सारा संसार बनाया? है ना? तो कबीर दास जी कह रहे हैं कि ईश्वर सबके अंदर ही है, सबकी सांस में ही है। जब तक आपकी सांस चल रही है, जब तक आप लोग जीवित हैं, जब तक आपकी सांस चल रही है, तब तक आप, ईश्वर आपके साथ है, ईश्वर आप ही के अंदर है। ठीक है? अब देखो डियर स्टूडेंट, दूसरा वाला भी बहुत ही अच्छा है। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी से सभे उड़ानी, माया रहे न बांधी, हित चित की ये दे ठूनी गिरानी, मोह बलिंडा टूटा, त्रीना छानी परी धर उपरी, कुबुद्धि का भांडा फूटा। ठीक है? जोग जुगती करी संतो बांधी, निरछऊ चुवे ना पानी, कूड़ कपट काया का निष्कशिया नि, निकशिया, हरि की गति जब जानी। आंधी पीछे जो जल बूटा, प्रेम हरि जन बीना, कहे कबीर बान के प्रगटे, उदित भया तम हीना। तो डियर स्टूडेंट बहुत ही सुंदर यहाँ पे ये शब्द भी है। तो डियर स्टूडेंट इसमें क्या होता है, ज्ञान की आंधी आती है। यहाँ पे कबीर दास जी ने क्या करा है, यहाँ पे डियर स्टूडेंट कबीर दास जी ने सिंपल सी चीज़ बताई है ज्ञान की आंधी के बारे में। कबीर दास जी ने डियर स्टूडेंट इसमें जो है बताया है कि किस तरह अगर आपके पास ज्ञान आ जाए तो आपको कोई भी पीछे नहीं कर सकता, कोई भी आपको पिछाड़ नहीं सकता है। और एक बार आपके पास ज्ञान आ गया तो आप हर चीज़ कर सकते हो। कबीर दास जी ने यहाँ पे आपको ज्ञान का महत्व देते हुए समझाया है। ठीक है, अब मैं आपको इस शब्द का अर्थ समझाती हूँ अच्छी तरह। हाँ, कबीर दास जी कहते हैं, क्या कहते हैं? संतो भाई जान ज्ञान की आंधी आ रही है, ऐसा कहते हैं वो। भ्रम रूपी जो बुराई है, टाटी, भ्रम रूपी बुराई जो है वो सब उड़ गई है। यानी कि यहाँ पे टाटी जो आपकी वो नहीं होती, आपने पहले के घर देखे होंगे, उसके ऊपर जो छप्पर टाइप का होता है वो सब हट गया, ठीक है, उड़ गया। माया रहे ना बांधी, और जो माया है वो भी उड़ गई, यानी कि माया जो थी, भ्रम जो था, भ्रम रूपी जो बुराई थी, माया रूपी जो बुराई थी, वो सब जो है उड़ गई है। हित चित की है डे डे टूनी गानी मोह बलिंडा टूटा, ठीक है, हित चित यानी कि क्या होता है डियर स्टूडेंट, तो हित चित जो है, ठीक है, हित चित जो है वो भी, वो वाली जो खंबे होते हैं आपके मकान में, पहले से आपने देखे होंगे खंबे टाइप के बने रहते थे दीवार, वो भी टूट गए, यानी कि जो हित चित थे वो भी टूट गए। और जो आपका मोह बलिंडा था ना, जो आप मोह माया में पड़े थे, बलिंडा मतलब वही जो आपके मकान अकान में लगे रहते हैं, जो बलिंडा आपने देखा होगा, छप्पर, बलिंडा जो है छप्पर की जो मजबूत लकड़ी होती है, एक मजबूत लकड़ी, उसको हम लोग बलिंडा कहते हैं, ठीक है। तो बलिंडा, मोह माया का जो बलिंडा था वो भी टूट गया जब आंधी आई। अब मेरे को एक बात समझ में आ रही कि डियर स्टूडेंट, कबीर दास जी ने आंधी क्यों यूज़ की, वो हवा भी तो यूज़ कर सकते थे। देखो डियर हवा क्या होती है, हवा आती है, आ, हमारे, हम लोग अभी सांस ले रहे हैं, हवा है हमारे कमरे में, लेकिन आंधी जब आती है तो सब तहस नहस करके जाती है। तो यही कबीर दास जी ने कहा है कि जब ज्ञान की आंधी आई तो ये कोई भी ऐसी चीज़ जो है नहीं बची, ठीक है। तो फिर हम लोग यहाँ पे आते हैं, फिर डियर स्टूडेंट उन्होंने कहा तृष्णा छानी परी घर उपड़ी। तृष्णा छानी यानी कि डियर स्टूडेंट लालच का जो छप्पर था ना वो भी टूट गया, ठीक है, लालच का जो छप्पर था वो भी टूट गया। सात, अब देखो नेक्स्ट क्या है, कुबुद्धि का भांडा फूटा। कुबुद्धि का भांडा फूटा यानी कि कुबुद्धि यानी कि जो बुरी बुद्धि है, यानी कि गंदी बुद्धि, कुबुद्धि यानी कि गंदी बुद्धि का भांडा यानी कि भेद खुला, वो भी जो था वो भी पूरी जो है वहाँ पे जो घर में आपका होता है भांडा यानी कि बर्तन, भांडे को वैसे हिंदी में बर्तन के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। भांडा टूटा एक आप उसमें भी यूज़ करते हो मुहावरे के तौर पे कि भाई भांडा फोड़ दूंगा मैं तेरा, मतलब कि भेद खोल दूंगा। लेकिन एक भांडा फूटने का मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट कि आपका जो है बर्तन टूट गए, ठीक है। तो कुबुद्धि यानी कि गंदी बुरी बुद्धि का भांडा यानी कि वो भी टूट गया। नेक्स्ट देखो डियर स्टूडेंट, नेक्स्ट दिया है यहाँ पे जोग जुगती करी संतोबादी निर्चू चुवे ना प्राणी। अब क्या हुआ डियर स्टूडेंट, अब जो संत थे जिनके पास ज्ञान था उन्होंने क्या किया, अपनी बुद्धि लगा के क्या किया, फिर से उसको बांधा और इस तरह बांधा कि उसमें से एक भी बूंद जो है नीचे ना गिरे, ठीक है। कूर कपट काया का निकसिया हरि की गति जब जानी। कूर कपट काया का निकसा यानी यहाँ पे क्या गाया गया है डियर स्टूडेंट कि ज्ञान रूपी जो सूर्य, ज्ञान रूपी जो सूर्य का प्रकाश, अभी मैं उसके बारे में भी आऊँगी, जो हमारे शरीर का कूर कपट था वो सब निकल गया जब हमने ईश्वर की भक्ति की, ठीक है डियर स्टूडेंट। जो हमारे ऊपर जो कूर, हमारे जो अंदर कूर कपट होता है ना वो सारा निकल गया जब हमने ईश्वर की भक्ति की, ठीक है।
और उसके बाद फिर क्या लिख रखा है डियर स्टूडेंट आंधी पीछे जो जल बूटा, प्रेम हरि जन बीना। ठीक है? आंधी पीछे जो जल बूटा, यानी कि बूटा का मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट जो जल बरसा। ठीक है, उससे क्या हुआ? हमारी सारी जो बुराइयाँ थी, वो नष्ट हो गई। यानी कि जो लास्ट में पानी बरसा ना, उससे क्या हुआ? हमारी आंधी के बाद क्या होता है डियर स्टूडेंट जनरली आंधी के बाद जब पानी बरसता है तो आपने देखा होगा कि सारे पेड़ पौधे बड़े फ्रेश दिखते हैं हरे हरे है ना? तो जब आंधी के बाद जो है पानी बरसा तो हमारी जो सारी बुराइयाँ थी, वो भी क्या हो गई? नष्ट हो गई। कहे कबीर बान के प्रगटे उदित भयातम हीना यानी कि वो फिर कहते हैं कि जब ज्ञान रूपी सूर्य का प्रकाश हुआ तो सारी बुराइयाँ नष्ट हो गई और कोई भी बुराइयाँ नहीं रह ठीक है? तो चाहे वो लालसा हो, चाहे वो हितचित हो, चाहे वो मोह माया हो, चाहे वो भ्रम हो, ये सारी जो छप्पर छप से ये सब ये सब गिर गए। और जब संतों ने उसे फिर से जोड़ा इस तरह कि उसमें से एक बूंद ना गिरे तो क्या हुआ? उसने हरि की जब उन्होंने जप्ती करी, पूरे सच्चे मन से भक्ति करी, तब उनके ये चाहिए हुआ, तब उनकी जो सारी बुराइयाँ थी वो नष्ट हुई। और फिर जो है डियर स्टूडेंट जब आंधी के बाद बारिश आती है, पेड़ पौधे फ्रेश होते हैं, उसी तरह जब आंधी के बाद बारिश हमारे ऊपर गिरी तो हमारी सारी बुराइयाँ धुल गई और हम जो है बिल्कुल अच्छी तरह जो है सज्जन हो गए, ठीक है। उसके बाद जब सूर्य निकला तो सूर्य के प्रकाश से क्या हुआ? सूर्य के प्रकाश से जो है सारा जो अंधेरा था वो सब जो है, सब जो है गायब हो गया। तो डियर इसमें कहना क्या चाहते हैं कबीरदास जी? कबीरदास जी कहना चाहते हैं, जब ज्ञान रूपी आंधी आती है तो जीवन में, जीवन जितने जितने भी अज्ञानी लोगों का घर जितने जितने भी अज्ञानी लोग होते हैं, उनका घर सारा तहस नहस हो जाता है। मगर ज्ञानी लोगों को इसका कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। जिस प्रकार से बारिश आने के बाद सब कुछ साफ़ हो जाता है, उसी प्रकार ज्ञान रूपी आंधी जब आकर चली जाती है तो हमारे अंदर का प्रकाश फैल जाता है, हमारा पूरा मन चित्त अच्छे से धुल जाता है। ठीक है dear student, I hope that आपको समझ में आ गया होगा इसमें क्या कहना चाहते हैं कबीरदास जी। ठीक है, आंधी से इसीलिए उन्होंने तुलना की है क्योंकि आंधी जब आती है तो हर चीज़ तहस नहस करके जाती है है ना। तो डियर स्टूडेंट, इस तरह हमने दोनों शब्द भी पढ़े। अब हम जो है क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो दिए हैं, पहले हमें क्वेश्चन दिए हैं साखियों से। मान सरोवर से कवि का क्या आशय है? मान सरोवर से कवि का क्या आशय है? ठीक है, अब देखो डियर स्टूडेंट, मान सरोवर, मैंने बोला ना मान सरोवर, कवि ने दो बार कहा था, लिटरल मीनिंग थी एक तो और एक थी अंदर की डीप मीनिंग। कवि का क्या आशय है, यानी कि कवि कहना क्या चाहते हैं उससे। तो देखो, मान सरोवर से कवि का आशय मन रूपी सरोवर से है, जिसमें हमारी आत्मा अच्छे विचारों को चुग रही है और, और हमें ईश्वर की आराधना और वह आत्मा हमें ईश्वर की आराधना से मिलती है। और इस संसारिक लेकिन इस संसारिक मोह माया में फंस कर हमें, हमने उसे अशुद्ध कर दिया है। ठीक है तो वही चीज़ कबीर ने क्या, कबीर दास जी ने क्या कहा? कबीर दास जी ने कहा कि जिस तरह हाथी जो है सुंदर, अच्छे जल वाले मान सरोवर से जो है मोती चुगता है और वहाँ से कहीं नहीं जाना चाहता है, उसी प्रकार मनुष्य इस माया जाल भरे संसार में फंस गया है और यहाँ से नहीं नहीं जाना चाहता है और इसी को सच्चाई मानने लगता है है ना? तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे? मानसरोवर से कवि का आशय यह है कि मानसरोवर से कवि का आशय मन रूपी सरोवर से है, जिससे जो जो जिस, जिसमें हमारी आत्मा अच्छे विचार चुगती है, यानी कि अच्छे विचार लाती है। और ये आत्मा हमें कैसे मिलती है? ईश्वर की आराधना करने से, यानी कि ईश्वर का पूजा पूजा करने से मिलती है। लेकिन हमने संसार के मोह माया और सांसारिक बंधनों में फंस के इस आत्मा को क्या कर दिया है? अशुद्ध कर दिया है। बस इतना आपको लिखना है। कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई? कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई? ये स्टूडेंट डिफरेंट डिफरेंट आंसर हो सकते है ना? क्या पता जो मैं बता रही हूँ वही आंसर आपके मन में ना आए, क्या पता आप कुछ और आंसर लिखो। लेकिन क्या होना चाहिए, आपका मेन जो आंसर है वो कबीर दास जी के जो धोए हैं उनसे रिलेट करता हुआ होना चाहिए। जैसे कोई बच्चे क्या कहेंगे, मैम नहीं हम ये वाला आंसर नहीं लिखेंगे, हम ऐसा आंसर लिखेंगे। आपने क्या लिखा, मनुष्य मानसरोवर से कवि का आशय मन रूपी पवित्र सरोवर से है, जिसमें मनुष्य का स्वच्छ विचार रूपी जल भरा, जिसमें मनुष्य का स्वच्छ स्वच्छ विचार रूपी जल भरा है। इस स्वच्छ जल में जीवात्मा हंस जीवात्मा हंस प्रभु की भक्ति में लीन होकर, प्रभु भक्ति लीन होकर स्वच्छंद रूप से मुक्ति मुक्ति रूपी मुक्ता फल चुकता है। वह वह, वह मान सरोवर छोड़कर अन्यत्र जाना भी नहीं चाहता है। आप अगर इतना बड़ा शब्दों शब्दों को यूज़ करके यू लिखोगे तो क्या होगा, आपको खुद तो समझ में आएंगे नहीं ये शब्द, और दूसरा टीचर भी सोचेगा अरे इसने ऐसे कैसे लिख दिया, इसने पक्का चीटिंग करी है। आप लोगों को जैसा समझ में आ रहा है, क्योंकि टीचर रटने पड़ेंगे आपको आंसर, इसलिए मैं बोल रही हूँ आपको क्या करना है, अपनी भाषा में लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है आपको? लिखना है मानसरोवर से कवि का आशय मन रूपी सरोवर से है, जिसमें मनुष्य के अच्छे, जो मनुष्य के अच्छे विचारों से भरा है और जिसमें जो है हमारी आत्मा जो है प्रभु की भक्ति में लीन होकर ली, लीन होती है। लेकिन हमने आज उसे जो है संसारिक मोह माया में फंसकर क्या कर दिया है, अशुद्ध कर दिया है, ठीक है। तो आप लोग आंसर अपने मन से लिख सकते हैं, कैसे भी आप लिखें, लेकिन आंसर आपको अच्छी तरह लिखना है, ठीक है। कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई? कसौटी आपने एक नाटक देखा होगा, बहुत पहले आता था, मेरे को नहीं पता अब आता है कि नहीं आता है वो नाटक। बहुत सारे नाटक आते थे वैसे तो कसौटी वाले, है ना, जैसे ज़िंदगी की कसौटी भी एक नाटक था, है ना, वो भी आता था, बहुत सारे लोग देखते थे। आप अपने घर से अपनी मम्मियों से ही पूछना, ठीक है।
तो देखो डियर स्टूडेंट, कवि ने जो है सच्चे प्रेमी की कसौटी, कसौटी मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट? कसौटी क्या होती है कि आ, ऐसा नहीं होता कि हम तेरे को मेरे, ऐसे हम लोग कहते हैं तेरे को मेरी मित्रता की कसौटी है, मित्रता की कसौटी है ना, कि मित्रता की कसौटी में ये बताया है कि कैसे मित्र हमें मिलेगा, है ना, क्या मेहनत क्या परिश्रम हमें उसके लिए करना पड़ेगा, है ना। सो कवि कवि ने सच्चे प्रेम की कसौटी प्रेमी की कसौटी बताते हुए कहा है कि सच्चा प्रेमी अपने प्रेम अर्थात ईश्वर की भक्ति करते हुए ईश्वर को पाने का प्रयास करता है। सच्चा प्रेमी, मैंने कहा ना, जब हमारे अंदर घमंड होता है तब हमें कोई ईश्वर नहीं मिलता। जब हम लोग सच्ची भक्ति से ईश्वर को पाने की कोशिश करते हैं तब हमें ईश्वर मिलता है और हमारी सारी बुराइयाँ अमृत में बदल जाती हैं। यही बताया था मैंने, है ना। तो सच कवि ने सच्चे प्रेमी की कसौ प्रेमी की कसौटी बताते हुए कहा है कि सच्चा प्रेमी अर्थात सच्चा प्रे सच्चा प्रेमी अपने ईश प्रेम अर्थात ईश्वर की भक्ति करते हुए ईश्वर को पाने का प्रयास करता है। उसे उसे ईश्वर के अलावा सांसारिक वस्तु को पाने की रुचि नहीं रह जाती है। वह लोभ मोह माया से ऊपर उठ चुका होता है। उसके लिए सांसारिक आकर्षण तथा बांधन बंधन ईश्वर की प्राप्ति में बाधक नहीं बन पाते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट, बस इतना सा आपको याद रखना है। आपको कहना क्या चाहते हो आप, पहले उसे अपनी भाषा में बोलो और फिर उसे अच्छी तरह ग्रामेटिकल सही करके देना। आपको इसमें क्या पॉइंट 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 बनाना है आपको, देखो सच्चे प्रेमी का कसौटी में पहले ये बताना है सच्चा प्रेमी होता कौन है, हैं सच्चा प्रेमी क्या करने की कोशिश करता है, सच्चा प्रेमी को किस चीज़ में रुचि नहीं लग जाती है, वह जो है किस चीज़ से ऊपर उठ चुका होता है और क्या उसके ईश्वर की प्राप्ति में बाधक नहीं बन पाते हैं। यही सारी चीज़ें आपको डालनी है ना इसमें। क्या करोगे आप आप नॉर्मल सा आंसर बनाओ चलो इसका। कवि ने सच्चे प्रेमी की ये कसौटी बताते हुए कहा है कि सच्चा प्रेमी अपने ये सच्चा प्रेमी अपने ये प्रेम तथा ईश्वर को पाने के लिए ईश्वर को ईश्वर की है ना, सच्चा प्रेमी अपने प्रेम अर्थात ईश्वर की भक्ति करते हुए ईश्वर को पाने का प्रयास करता है। उसको इस उसको उसे ईश्वर के अलावा को अलावा सांसारिक वस्तु को अलावा कोई भी सांसारिक वस्तु को पाने की रुचि नहीं रह जाती है। वह लोभ मोह माया से ऊपर उठ चुका होता है। उसके लिए सांसारिक आकर्षण तथा बंधन उसके ईश्वर की प्राप्ति के लिए बाधक नहीं बन पाते हैं, है ना। यही है पूरा आंसर। आप इसको छोटा करके लिख सकते हो। आपको मेन चीज़ बतानी है क्या कसौटी है। अगर आप इतना आंसर भी लिखते हो कि सच्चे प्रेम की क्या कसौटी बनाई, तो आप बहुत सारी चीज़ लिख सकते हो। सच्चे प्रेम की आप ये भी लिख सकते हो कि अपना घमंड त्याग कर सच्चे मन से ईश्वर को खोजने की कसौटी बताइए। कुछ भी लिख सकते हो डियर स्टूडेंट, लेकिन आंसर एकदम पॉइंट टू पॉइंट होना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री तीसरे दोहे में कवि ने किस प्रकार के ज्ञान को महत्व दिया है? अलग अलग लोगों के अलग अलग आंसर हो सकते हैं। तीसरा दोहा कौन सा था? हस्ती चढ़िए ज्ञान को, सहज दुली सा दारी, है ना? यही था तीसरा दोहा। स्वान रूप संसार है, भूकन दे झक मारी, है ना? ये बताया था मैंने आपको, है ना? तो यहाँ पे डियर स्टूडेंट तीसरे दोहे में कवि ने सांप्रदायिकता एवं भेदभाव रहित सांसारिकता में फंसकर सच्चे ज्ञान और उसकी महिमा से अच्छा अब मैं बताती हूँ इसमें क्या हुआ है, ठीक है? तीसरे दोहे में कवि ने जो है क्या, कौन से ज्ञान के महत्व दिया है? तीसरे दोहे में कवि ने सांप्रदायिकता एवं भेदभाव रहित सच्चे ज्ञान की प्राप्ति को महत्व दिया है, ठीक है? ये करोगे आप। उसके बाद संसार के लोग सांसारिकता में फंसकर सच्चे ज्ञान और उसकी महिमा से अनजान रहते हैं। मनुष्य उस ज्ञान को खोजने तथा पाने की जगह अन्य वस्तुओं की प्राप्ति में अपना समय बेकार में नष्ट करता है। ये आपके तीसरे दोहे में एक चीज़ ये भी बताई थी मैंने, आपको बताया था ना, जो जब आप ज्ञान के मार्ग में चलते हो तो आपको लोग बहुत रोकते हैं, है ना? आपको लोग अलग अलग चीज़ों में भटकाएंगे, आपको लोग कहेंगे अरे तू ये कर ले, अरे तू वो कर ले, है ना? किसी तरह आपका समय बर्बाद करना चाहेंगे। अल्टीमेटली लोगों का एम क्या होगा? आपको पूरी अच्छी तरह से बर्बाद करना, यही होगा लोगों का एम। लेकिन आपको क्या करना है? आपको अपने रास्ते से नहीं हटना है, आपको अपने रास्ते में अटल होके चलते रहना है, है ना? यही चीज़ बता रहे हैं तीसरे दोहे में वो। तो संसार के लोग क्या कहेंगे? अन्य वस्तु के लिए आपको समय बर्बाद करने के लिए सजेस्ट करेंगे। जैसे कहेंगे अरे क्या हो गया, अरे रहने दो, फिर बच्चा ही तो है, थोड़े दिन पढ़ाई नहीं भी करेगा तो क्या हो गया, खेल लेगा, है ना? तो ऐसे लोग कह देंगे और फिर आपको क्या करेंगे, आपको समय बर्बाद करने के लिए प्रेरित करेंगे, क्योंकि लोग आपका भला नहीं चाहते। आपको अपने लिए खुद सोचना पड़ेगा डियर स्टूडेंट, कोई भला नहीं चाहता, ठीक है? तो यही समझाना चाहते हैं तीसरे दोहे में कबीरदास जी। तीसरे दोहे में कवि ने सांप्रदायिकता एवं भेदभाव रहित सच्चे ज्ञान की प्राप्ति को महत्व दिया है। संसार के लोग सांसारिकता में फंसकर फंसकर सच्चे ज्ञान और उसकी महिमा से अनजान रहते हैं, सच्चे ज्ञान और उसकी महिमा से अनजान रहते हैं। फिर लिख दो, मनुष्य उस ज्ञान को खोजने तथा पाने की जगह क्या करता है? अन्य वस्तुओं में अपना समय बेकार में नष्ट करता है। और इसके लिए प्रेरित उसे कौन करता है? संसार के लोग, ठीक है? क्योंकि वो खुद तो कुछ कर नहीं पाते और आपको भी कुछ नहीं करने देते हैं। तो इसलिए डियर स्टूडेंट मेरी बात आप ध्यान खोल के सुने। अब नेक्स्ट देखते हैं, इस संसार में सच्चा संत कौन है? ये है हमारा क्वेश्चन, हमें बताना है इस संसार में सच्चा संत कौन है, ठीक है? इस संसार में तो आप बहुत सारे कारण लिख सकते हो, आप इस, आपको साखियों के हिसाब से लिखना है डियर स्टूडेंट, शब्द के हिसाब से नहीं लिखना है, याद रहे, ठीक है?
देखो, जब आपने एक चीज़ पढ़ी थी, पखा पखी के कारण सब जग रहा भुलान, निर्भक हुई जो हरि भजे, सोई संत सुजान। पढ़ा था? वो ही सच्चा संत है, जो निष्पक्ष होके प्रभु की भक्ति करता है। अगर आप एक लाइन में आंसर लिखने को आए तो आप डायरेक्ट लिख दो कि सच्चा संत वही है जो निष्पक्ष होके प्रभु की भक्ति करता है और पक्ष विपक्ष के चक्कर में नहीं पड़ता है। लेकिन अगर आंसर आपको ज़्यादा शब्द में लिखने तो कैसे लिखोगे? इस संसार में संसार सत्ता, सच्चा संत वही है जो, फिर अपने पॉइंट बनाओ। पहला पॉइंट, मोह माया लोभ अपने पर्याय की भावना से दूर रहता है, ठीक है। उसके बाद अप, संसार सांसारिक मोह माया से दूर रहकर ईश्वर की भक्ति करता है। तीसरा पॉइंट, सुख दुख लाभ हानि ऊंच नीच अच्छा बुरा आदि को समा, समान रूप से अपना अपना अप, अप, अपनाता है अपनाता है यानी कि स्वीकार करता है। अब देखो डियर कोई लोग क्या होता है, जब उनके पास खुशी आए, अरे बहुत खुश हो रहे हैं, बिल्कुल नाच रहे हैं, गा रहे हैं, तबला बजा रहे हैं, सब चीज़ कर रहे हैं। दुख आया बेचारे बिल्कुल दुखी हो जाते हैं, उनसे कुछ नहीं हुआ जाता। तो ऐसे में क्या होता है, आप अपना नहीं पाते हो दुख को। आपको दुख को अपनाने के लिए भी अपने अंदर पावर बनानी पड़ेगी, क्योंकि देश में अभी तो आप छोटे हो, आपको कोई दुख नहीं है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े हो गए आपको क्या होगा, आपको बहुत सारे दुख आएँगे। आप क्या उन दुखों में मुरझा जाओगे? आप क्या उन दुखों को क्या कहते हैं, उनमें जो है सब चीज़ करोगे? नहीं, आपको दुखों का भी सामना करना है, है ना। सच्चा संत कौन है? जो दुख हो, सुख हो, हानि हो, लाभ हो, ऊंच हो, नीच हो, अच्छा हो, बुरा हो, इन सभी को समान रूप से अपनाता है। यानी कि आपको गधे की विशेषता बताई थी बैलों की कथा में, है ना। बैलों की कथा में क्या बताया था कि गधा हर एक चीज़ में जो है अपना सामान रूप से रहता है, है ना। तो वही दिखावे की भक्ति नहीं करता है, करता करता है, वह सच्ची भक्ति से ईश्वर को प्राप्त करना चाहता है। तो ये चार पॉइंट देखो, सबसे पहला, मोह माया आदि पर्याय से अपने आप को दूर रखता है, ऐसी भावना से अपने आप को दूर रखता है। दूसरा, सांसारिक मोह माया से दूर रहकर ईश्वर की भक्ति करता है। तीसरा पॉइंट क्या लिखोगे? तीसरा पॉइंट लिखोगे सुख दुख लाभ हानि अच्छा बुरा ऊंच नीच आदि सबको समान रूप से अपनाता है। उसके बाद चौथा पॉइंट लिखोगे, दिखावे की दुनिया से दूर रहता है और सच्ची भक्ति से ईश्वर को प्राप्त करना चाहता है। बस इतने ही पॉइंट तो लिखने हैं। नेक्स्ट डियर स्टूडेंट आपका आता है, अंतिम दो दोहों के माध्यम से कबीर ने किस तरह की संकीर्णताओं के और संकेत किया है। अंतिम दो दोहों को देखो, संकीर्णताओं यानी कि छोटी सोच, ठीक है ठीक है, अंतिम दो दोहे कौन से थे? काबा फिरी काशी भया, राम ही भया रही, मोटा चून मैदा भया, बैठी कबीरा जी। दे और लास्ट दोहा क्या था? लास्ट दोहा था ऊंचे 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 कुल में जन्मिया जो ऊंचे कुल के, ऊंचे कुल कुल का जन्मिया जो करनी ऊंच न होए सुबरन कलश सुरा भरा साधु निंदा सोई, है ना? ये था लास्ट दोहा। तो अब देखो टीचर, इन दोनों दोहों में हमें बताना है किस तरह की संकीर्णताओं यानी कि किस तरह की छोटी सोच की तरफ कबीर ने जो है हम वो दिया है, ठीक है। दो तरह की छोटी सोच के बारे में मैं आपको बताऊंगी। पहली दी स्टूडेंट है, कबीरदास जी ने कहा कि आजकल जो है आप मतलब देखो भाई, आपको पता है कि गेहूं को पीसकर जो है आटा बनता है, फिर आटे को और महीन पीसकर मैदा बनता है, और दोनों ही खाने के काम आते हैं ना। मैदे से आपकी गुजिया बन गई, समोसे बन गए, है ना, अलग अलग चीज़ें, है ना, दोनों ही खाने के काम आते हैं। उसी तरह काबा हो या काशी, राम हो या रहीम, सभी से आपको ईश्वर की ही तो प्राप्ति होती है, तो उसमें इतने लड़ाई झगड़े की क्या बात है, है ना। तो उन्होंने कहा है कि धर्म के प्रति भेदभाव करना, ये सारी चीज़ें उनको अच्छी नहीं लगती थी। वो धर्म के प्रति भेदभाव नहीं करना चाहते थे और धर्म के प्रति लड़ाइयाँ भी नहीं देख सकते थे। इसलिए उन्होंने कहा कि कि भाई आपको पता है कि कोई भी चीज़ हो, आपको इन दोनों में ही ईश्वर की प्राप्ति हो रही है, तो हमें धर्म के प्रति जो है भेदभाव नहीं करना चाहिए, ठीक है। और दूसरी कौन सी संकीर्त संकीर्णता यानी कि छोटी सोच की ओर और उन्होंने संकेत किया है, वो है डियर आपकी कि ऊंचे कुल में। कोई लोग क्या होते हैं कि ऊंचे कुल में जन्म लिया तो भाई ये तो ऑब्वियसली बात है, ये तो अच्छा हो गई, अरे ऐसा थोड़ा ना है, कर्म उसके अच्छे नहीं है तो कहाँ का अच्छा हुआ, है ना। तो कबीरदास जी ने कहा है कि ये सोच यानी कि जो ऊंचे कुल में जन्म है उसके ऊंचे कुल में जो ऊंचे कुल में जन्मा है और जो नीचे कुल में जन्म है उनके प्रति भेदभाव करना अच्छी चीज़ नहीं है। आपको हमेशा इंसान को उसके कर्म के प्रति उसकी पोजीशन देनी चाहिए, है ना। ऊंचे कुल में जन्म लिया है तो क्या हो गया, जब उसके कर्म ऊंचे नहीं है तो वो क्या इंसान है, वो तो हमारे लिए चींटी के समान भी नहीं है, है ना। तो कबीरदास जी ये चीज़ बोलते हैं कि भाई ऊंचा ऊंचे कुल में जन्म लिया हो चाहे नीचे कुल में जन्म लिया हो, हमें हमेशा जो है क्या होना चाहिए, हाँ, क्या हमें हमेशा जो है ये ऊंचे नीचे के वजह से भेदभाव नहीं करना चाहिए, ठीक है। इन दो सोची छोटी सोच की तरफ कबीरदास जी ने संकेत दिया है। किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके कुल से होती है या उसके कर्मों से, तर्क सहित उत्तर दीजिए। ऑब्वियसली बात है डियर उसके कर्मों से होती है। क्यों होती है? जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, राम जी को देखो, राम जी भी तो ऊंचे कुल में थे, मतलब अयोध्या के राजा थे वो, लेकिन उनको हम कैसे जानते हैं? उनके ऊंचे कर्मों की वजह से हम उन्हें जानते हैं। कबीरदास जी को देखिए, रहीम दा रहीम को देखिए आप, है ना, तुलसीदास को देखिए, ये सब बेचारे छोटे छोटे कुल से आए थे, लेकिन आज इनके कर्म देखिए, इनके लेखन कार्य देखिए, ये इनके जो कर्म है यही इनको बड़ा बनाते हैं। ये हमारे सामने एग्जाम्पल्स हैं डियर स्टूडेंट, है ना। नेक्स्ट देखो, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। हस्ती चढ़िए ज्ञान को, सहज डुली सा डारी, स्वान रूप संसार है, भूकन दे झक मारी। अब देखो डियर स्टूडेंट, इसमें आपको रूपक अलंकार तो दिख ही रहा होगा, क्योंकि आपने देखा हर जगह जो है कहीं ना कहीं क्या कर रखा है आपका प्रयोग करके जो है अत्यधिक समानता के कारण जो है आपको यहाँ पे दिख रहा है कि अत्यधिक समानता के कारण उन दोनों को एक ही मान लिया गया है। वही चीज़ यहाँ पे आपको दिख रही होगी, है ना। स्वान रूप संसार है, भूकन दे झक मारी, है ना। तो I hope dear student आपको यहाँ पर साखियाँ के जो क्वेश्चन आंसर हैं ये तो क्लियर हो गए होंगे। अब आ जाते हैं सबद के क्वेश्चन आंसर में। मनुष्य ईश्वर को कहाँ कहाँ ढूंढता फिरता है, आपको पता है। वह ईश्वर ने क्या कहा? ईश्वर ने कहा कि मो को मो को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना मैं काबे कैलाश में, ना तो कोने क्रिया कर्म में, ना न, नहीं योग बैराग में, खोजी होए तो तुरते मिल हो पल भर की तलाश में। तो भगवान ने क्या कहा कि भाई मैं तो तेरे पास ही हूँ, तू मुझे कहाँ ढूंढ रहा है, है ना। तो कहाँ कहाँ ईश्वर को ढूंढता फिरता है वो मनुष्य? ईश्वर को ढूंढता है मंदिर में, मस्जिद में, काबा, काशी, क्रिया कर्म, योग बैराग में आदि में जो है मनुष्य ढूंढता है। कबीर ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किन किन प्रचलित विश्वासों का खंडन किया है? प्रचलित विश्वासों का कौन कौन से ईश्वर की प्राप्ति के लिए? तो आपको पता है कि जो है ईश्वर की प्राप्ति के लिए क्या काम मंदिर में होता है, ईश्वर काबा में होता है। लोग यही कहते हैं ना, अलग अलग जगह जाते हैं घूमने कि हाँ यहाँ जाएंगे तो हमें पक्का ईश्वर मिल जाएगा, है ना। तो कबीरदास जी ने कहा कि ईश्वर को ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, ईश्वर आपके अंदर ही है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ उसको एक बार स्मरण करना है, एक बार उसकी भक्ति करनी है ना। पल भर की तलाश में जो ये कहा है ना, ये इसीलिए कहा है, ये ईश्वर की भक्ति करें और आपको खुद समझ में आएगा कि भाई ईश्वर तो मेरे अंदर ही है, मैं क्यों यहाँ पे ढूंढता फिर रहा हूँ ईश्वर को, है ना। तो I hope dear ये समझ में आ गया होगा आपको। कबीर ने ईश्वर को सब श्वास में श्वास, श्वास सब श्वासों की श्वास में क्यों कहा है, ठीक है डियर स्टूडेंट, इसका आंसर करते हैं, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट कबीर ने इसलिए कहा है क्योंकि आपको पता है कि सभी प्राणियों की जो रचना है किसने की है, ईश्वर ने की है। सभी प्राणी आज जी रहे हैं, किसकी वजह से जी रहे हैं, ईश्वर की वजह से जी रहे हैं, है ना। देखो सभी प्राणियों की, अच्छा आप नहीं मानोगे भाई नहीं सभी प्राणियों की रचना ईश्वर ने कैसे की है, हम तो अपने मम्मी पापा के बेटे हैं ना, ये कहोगे आप। अरे देखो भाई मम्मी पापा बनाने के लिए किसी आपकी जो दादी है वो है। अब देखो टीचर अगर पीछे जाते रहो जाते रहो, किसी एक इंसान को तो भगवान ने उत्पन्न किया होगा जिससे इतने सारे इंसान उत्पन्न हुए, है ना। तो वो ऐसी शक्ति कौन सी है जिसने उत्पन्न किया, ठीक है। तो सभी प्राणियों की रचना ईश्वर ने की है, इसलिए ईश्वर सबकी सांस में है, ठीक है। नेक्स्ट है, कबीर ने ज्ञान के आगमन की तुलना सामान्य हवा से न करके आंधी से क्यों की?
तो अब देखो डियर स्टूडेंट, हवा क्या होती है? हवा एक नॉर्मल चलती रहती है। अभी आप लोग एक कमरे में बैठ के पढ़ रहे होगे, अभी वहाँ पे भी हवा चल रही है तभी आप ऑक्सीजन ले रहे हो, है ना। लेकिन आंधी क्या है? आंधी जब आती है डियर स्टूडेंट, हर चीज़ तहस नहस करके जाती है। कभी कभी बाहर मम्मी ने कुछ रखे होते हैं, मान लो केले रखे हैं बाहर या कुछ रखा है, संतरे रखे हैं, तो क्या हुआ, आंधी आई, क्या हुआ, सब गिर गए, सब कुछ हो गया, है ना। बाहर कपड़े रखे हैं, सब उड़ गए, है ना। तो आंधी क्या होता है, तहस नहस बचा मचा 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 के जाती है। लेकिन अगर आप हवा देखो, हवा ऐसा कुछ नहीं करती। जब ज्ञान आपके पास आता है तो आपके ये भ्रम, हित चित और ये सारी ये मोह माया, ये लालच, ये सारी चीज़ें जो है चले जाती हैं। कुछ चीज़ नहीं बचती है, सारी चीज़ें तहस नहस कर देती हैं, है ना। जो अज्ञानी लोग होते हैं उनका सब कुछ तहस नहस हो जाता है, लेकिन जो ज्ञानी लोग होते हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता आंधी का, जैसे संतों के साथ हुआ, है ना डियर स्टूडेंट। नेक्स्ट आ जाते हैं, ज्ञान की आंधी का भक्त भक्त के जीवन में क्या प्रभाव बनता है? ज्ञान की आंधी का भक्त के जीवन में आ, क्या क्या प्रभाव करता है? भक्त के जीवन में ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता उसके, उसमें सिर्फ इतना होता है कि उसकी आशंकाएँ जो होती हैं, जो डाउट होता है वो दूर हो जाता है और मन साफ और प्रभु की भक्ति में लीन हो जाता है। ठीक है डियर स्टूडेंट, बस इतना सा आपको लिख देना है इसमें। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट, भाव स्पष्ट कीजिए। हित चित की दे धुनी गिरानी, मोह बलिंडा टूटा, आंधी पीछे जो जल बूटा, प्रेम हरिजन बीनी। तो इसमें वो क्या कहना चाहते हैं डियर स्टूडेंट, इसमें आप देख सकते हो डियर स्टूडेंट, इसमें जो है बताया जा रहा है बलिंडा टूटा और आधे प्रेम हरिना। तो देखो पहले वाले में क्या बताया है कि मनुष्य जो है, मनुष्य की जो स्वार्थ रूपी दोनों खंबे होते हैं वो सब टूट जाते हैं। और आंधी पीछे जो जल बूटा, आंधी के बाद जब जल बारिश होती है तो क्या होता है, पेड़ पौधे धुल जाते हैं, तो बड़ा साफ सुथरा होता है, पेड़ पौधे भी फ्रेश लगते हैं। उसी तरह डियर स्टूडेंट आंधी के बाद, यानी कि जब ज्ञान की आंधी आती है तो हम हमारे अंदर से जो सारी बुराइयाँ होती हैं, उसके बाद जो बारिश होती है, यानी जो जल आता है उससे हमारी जो सारी बुराइयाँ होती हैं वो सारी जो होती है धुल जाती है। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो I hope that यहाँ पे शब्द और साखियाँ आपको अच्छी तरह क्लियर हो गई होगी आज के बत्तीस मिनट का जो वीडियो है इसी में। तो dear student, thank you so much for watching. अगर आपका पसंद आया हो वीडियो या ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा हो, प्लीज़ सब्सक्राइब the channel.